नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे Suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत किस प्रकार 48 घंटे के अंदर भी सूचना मांगी जा सकती है। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। हम लोग आज जानेंगे Suchna ka adhikar adhiniyam 2005 RTI। RTI का फुल फॉर्म है राइट टू इंफॉर्मेशन। इसमें हम लोग किस प्रकार 48 घंटे में सूचना मांग सकते हैं, किस धारा के अंतर्गत और कौन सी सूचना 48 घंटे के अंदर दी जाएगी। तो देखिए, RTI के तहत जीवन व स्वतंत्रता से संबंधित जानकारी 48 घंटे में ली जा सकती है, जिसका वर्णन Suchna ka adhikar adhiniyam 2005 की धारा 7(1 में किया गया है। यदि धारा 7(1 के तहत पीआईओ, लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी 48 घंटे में सूचना नहीं देते हैं तो आप अपील या राज्य सूचना आयोग या केंद्र सूचना आयोग में धारा 18(1 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। इस प्रकार RTI एक्ट के तहत मात्र 48 घंटे में भी सूचना मांगी जा सकती है। इसकी जानकारी हर भारतीय को अवश्य रखनी चाहिए। यदि जानबूझकर सूचना देने में विलंब किया जाता है, वो भ्रष्टाचार को दबाने का काम किया जाता है, तो लोक सूचना पदाधिकारी पर धारा 20(1 व 20(2 के अधिनियम की धारा के तहत दोषी पीआईओ पर कार्रवाई करवाई जा सकती है। जय हिंद।